बेला मायद के जिंदगी में एक खुशी आती नहीं है कि उसके बाद ये दोनों के जिंदगी में कुछ न कुछ ऐसा होई जाता है जिससे दोनों को अलग हो जाना पता है आप सब जानते हैं कि हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि शोकी कहानी में अभी तुश जिनों पहले ही दोनों का मिलन हुआ था लेकिन आप दोनों के जिससे अलग हो चुके हैं और ऐसे में दोनों की मिसीवत इस बार इतनी जादा बढ़ गई है कि बेला भी कुछ नहीं कर पा रही है खाली में शोका नया प्रोमो रिलीज किया गया है जोसमें आप सबने देखा होगा कि कैसे दोनों अलग तो हो चुके हो और माहिद की दुबारा से इंट्री कर गई गई है वो कि इस बार माहिद नहीं बल्कि कुछ बन कर आया है बेला के जिन्दगी में जहां आप सब देखने वाले है कि कैसे वो बेला के सामने कुछ बना वा रहेगा और ऐसे में आप बेला पूरे सच का खिलासा करने वाली है जहां कुछ खब्रों की माने तो आप सब देखने की कैसे कुछ के सामने बेला एक ऐसी सक्चाई बताने वाली है कुछ को जिससे कुछ खुद ही मजबूर हो जाएगा इस ख़़दों की माने तो इस बार बेला ही खेलने वाली है खेल जहां वो फिर्ष से भूट बोलती नज़र आएगी और बेला ये भी खिलासा करेगी कि वो बनने वाली है माहिक के बच्चे की मा और ऐसे में माहिक का सब जब प्रिश के सामने आएगा तो वो फिद बखुद सब बताने वाला है बेला को लेकिन देखना ये मज़दार होगा कि क्या दर्श को को ये ट्रैक देने को मिलेगा भी या फिर ये खबर में जब अख़वाबन करें जाएगी जाने के लिए में रेमा साथ और दाजिन प्री से गिरी लेकिस अब्रेक के जाने के लिए सब्सक्राइब कीज़े हमारा चानल टॉपनीज जास परियू टॉपनीज से काजल प्रिपो